Sidharth shukla के साथ तेरह साल पुराने लिंकअप पर फाइनली astha Chaudhary ने बड़ा खुलासा किया है। astha Chaudhary Sidharth shukla की को स्टार रही। इन दोनों ने साथ में बाबुल का अंगना छूटे ना जैसा सुपरहिट शो दिया था और इन दोनों का लिंकअप भी किया गया था। ये कहा जाता था कि ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे थे। अब इस पर आस्था ने बहुत कुछ कहा है। <clears throat> चलिए आपको बताती हूँ इस वीडियो में क्या बोला है आस्था ने। आपका समय ज्यादा नहीं लेती। आस्था कहती है कि मेरे पास ज्यादा कुछ कहने के लिए नहीं है क्योंकि हम दोनों एक साथ इस शो पर काम कर रहे थे और हम दोनों ही काफी अच्छा समय बिता रहे थे एक दूसरे के साथ। और जब भी आपका को स्टार आपके साथ कहीं जगह पर स्पॉट होता है तो लोग आपको एक दूसरे के साथ लिंकअप करने लगते हैं और उस बीच हम दोनों एक साथ चिल करते थे और खूब बातें करते थे। और इसके बाद र्यूमर्स आने लगी कि हम दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, जबकि ये सही नहीं था। आगे वो क्या बोलती हैं, बिग बॉस सीजन थर्टीन के दौरान Sidharth shukla को जो एंग्री यंग मैन का टाइटल दिया था उस पर भी आस्था ने बोला है <clears throat> और कहती हैं कि सिद्धार्थ अभी भी वही इंसान है, लेकिन पिछले कुछ सालों में वो काफी मैच्योर हो गए हैं। शो में कई लोगों ने कहा कि उन्हें एंगर इश्यूज हैं, लेकिन ये उनका नॉर्मल नेचर है। अगर उन्हें लगता है कि कुछ गलत है तो वो इसे कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं, वो इसे लेकर लड़ते हैं और इस बारे में बात करते हैं। वो हमेशा से ऐसे ही इंसान रहे हैं। हम आपको बता दें कि आस्था जो है वो आखिरी बार शो केसरी नंदन में देखी गई थी। वेल गाइस, ये था आस्था का इंटरव्यू ऑन Sidharth shukla, जहां पर उन्होंने अपने और सिद्धार्थ के रिलेशन को लेकर भी काफी कुछ बोला है। आप मुझे बताइएगा इस पर आपका क्या टेक है, कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। चलिए, गुड बाय।